हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब लोग। मैं आपका दोस्त पंकज और स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो में। जैसा कि आप सामने देख पा रहे हो, ये है भैंसाली बस स्टैंड मेरठ और उसी के साथ में स्टार्ट हो जाता है आपका Bhaisali RRTS station. तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इसी की पूरी इंफॉर्मेशन देने वाला हूं। मेरठ भैंसाली बस स्टैंड के पास से ही आपको एक छः सात फ्लोर की एक बिल्डिंग देखने के लिए मिलेगी, जो कि यहाँ का एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस होने वाला है और साथ ही साथ ये स्टेशन होने वाला है अंडरग्राउंड। तो जैसा कि आप सामने देख भी सकते हो कि नीचे काम चल रहा है और आपका जो स्टेशन है वो भी बनकर लगभग तैयार हो चुका है और साथ ही साथ जो यहाँ की टनल वगैरह है वो भी मोस्टली कंप्लीट हो चुकी हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होगे कि ऊपर से ज़्यादा काम आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा, लेकिन यहाँ पर मशीनें वगैरह यहाँ पर लगी हुई हैं जो कि लगातार अपना काम कर रही हैं। तो यहाँ पर साइड में भी अभी आपको देखने के लिए मिलेगा इनका एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस NCRTC का। तो यहाँ पर ऑफिसर्स वगैरह भी बैठते हैं NCRTC के। तो इधर आप देखोगे कि टनल वगैरह का काम यहाँ पर चल रहा है। और मैं आपको बता दूं कि जो आपका रैपिड रेल है वो Sahibabad से और आपका मोदीनगर नॉर्थ तक स्टार्ट हो चुकी है और आपका जो मेरठ साउथ स्टेशन है वहाँ तक चलने में अभी ज़्यादा समय नहीं लगने वाला है। तो वहाँ तक ट्रेन तो आती है, लेकिन अभी आम लोगों के लिए नहीं खुला है स्टेशन। अगर आपको उस स्टेशन की यानी कि मेरठ साउथ स्टेशन की वीडियो देखनी है तो चैनल पर जाकर देख सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो अंडरग्राउंड वर्क चल रहा है, यहाँ से ऊपर से देखने के लिए आपको कुछ वर्क मिल जाएगा। मैं पास से दिखाने की आपको कोशिश करूंगा। तो ये स्टेशन होने वाला है भैंसाली, जो कि अंडरग्राउंड स्टेशन होगा और ये स्टेशन मेरठ meerutmetro के लिए होगा, क्योंकि जो रैपिड रेल है वो मोदीपुरम के बाद में आपके बेगमपुल स्टेशन पर रुकेगी, जो कि ऑलरेडी अंडरग्राउंड स्टेशन है, और उसके बाद में शताब्दी नगर स्टेशन और मेरठ साउथ स्टेशन। तो जो रैपिड रेल के चार ही स्टेशन मेरठ के अंदर होने वाले हैं। उसके अलावा आपके जो meerutmetro है उसके बारह स्टेशन होंगे और उन बारह स्टेशन से अलग एक स्टेशन होगा डिपो का स्टेशन। तो इन बारह स्टेशन में से चार स्टेशन ऐसे हैं जो मोदीपुरम, बेगमपुल, मेरठ साउथ और शताब्दी नगर, इन स्टेशन पर आपका रैपिड रेल और meerutmetro दोनों रुकने वाली हैं। इसी वजह से इन स्टेशंस पर आपका ट्रैक की संख्या भी ज़्यादा होगी, यानी कि प्लेटफॉर्म भी ज़्यादा होंगे, किसी पर तीन या चार भी। अभी जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में दिखाया था मेरठ साउथ की स्टे, साउथ स्टेशन की वीडियो में, तो वहाँ पर तीन प्लेटफॉर्म थे, क्योंकि उस स्टेशन पर meerutmetro और रैपिड दोनों ही रुकने वाले हैं। तो चलिए फिर आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं भैंसाली स्टेशन के बारे में। जैसा कि आप देख भी पा रहे होंगे कि यहाँ पर आपको वर्क होता हुआ नजर आ जाएगा। ये कंप्लीटली अंडरग्राउंड स्टेशन है। मैंने स्टार्टिंग में, इस वीडियो के स्टार्टिंग में आपको दिखाया था कि यहाँ पर बिल्डिंग एक, एक बिल्डिंग बन रही है जिसके पाँच छः फ्लोर है जिस पर, तो वो एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग वगैरह होने वाली है। और यहाँ आप देखोगे कि अंडरग्राउंड काम होता हुआ यहाँ से आपको नजर आएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, क्योंकि मैं सभी कमेंट्स पढ़ता हूं और सब मोस्टली कमेंट्स के जवाब देने की कोशिश करता हूं। तो फिर बढ़ते हैं वीडियो में आगे और आपको थोड़ा सा, सा पास से दिखाता हूं, जितना भी दिखा पाऊंगा, क्योंकि अभी अंडरग्राउंड जाने की परमिशन हमें नहीं मिल पाई है। जैसे ही परमिशन मिलेगी वैसे ही मैं आपको अंडरग्राउंड स्टेशन भी दिखाऊंगा। अभी मैं आपको बाहर से ही दिखा पा रहा हूं। और अंडरग्राउंड में भी स्टेशन की बात करूं मैं तो लगभग सौ फीट नीचे तक स्टेशन है। तो आगे जो बेगमपुल स्टेशन है और आपके दूसरे दिल्ली की तरफ बात करें तो आगे मेरठ सेंट्रल स्टेशन है। तीन स्टेशन ये अंडरग्राउंड होने वाले हैं और तीनों स्टेशन में से बेगमपुल स्टेशन पर दोनों यानी कि मेट्रो और रैपिड रेल दोनों रुकने वाली हैं। भैंसाली और मेरठ सेंट्रल दोनों स्टेशन होने वाले हैं meerutmetro के लिए। और मैं आपको बता दूं कि अभी इस टाइम पर भी मेरठ से दिल्ली पहुंचने में आपको दो से तीन घंटे मिनिमम लग जाते हैं। और जहां तक ये ट्रेन जाने वाली है सराय काले खां तक, वहां तक पहुंचने में तो और भी ज़्यादा समय लग सकता है। अगर जाम कई बार में जाम ज़्यादा लगेगा तो आपको बहुत बहुत टाइम लग जाता है। लेकिन आपका रैपिड रेल और meerutmetro के बन जाने से आपको बहुत ज़्यादा सुविधा होने वाली है। आपके दो तीन घंटे का सफ़र ये मात्र एक घंटे में चलने वाली है, क्योंकि ये सेमी हाई स्पीड ट्रेन है जिसकी टॉप स्पीड 180 किलोमीटर प्रति घंटा है और ट्रायल के समय पर ये 160 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से आपके ट्रैक पर दौड़ रही थी। और अभी मैं यहाँ का रूट डाइवर्जन की बात करूँ तो आप देख भी सकते हो इस वीडियो में कि किस तरह से रूट का भी डाइवर्जन किया गया है। तो लगभग सिंगल रोड ही यहाँ पर चल रही है। बाकी ये जो एरिया है ये स्टेशन का होने वाला है, भैंसाली स्टेशन का, जो कि अंडरग्राउंड है। बाकी आज की इस वीडियो को यहीं तक रखेंगे, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ में। तब तक के लिए राम राम।